आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि किस तरह आप Gmail, Google mail, email का उपयोग करेंगे। Gmail यूज करने के लिए सबसे पहले तो इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपके पास एक Gmail आईडी होनी चाहिए। अगर नहीं है तो मैं आपको बता दूंगा आपको कैसे बनानी है। अभी अपन बात करते हैं, आपके पास मान लो Gmail आईडी है तो उसके बाद आप मेल कैसे सेंड करोगे, मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप mobile से इसको मेल को कैसे सेंड करोगे। तो देखिए, सबसे पहले आप आपका mobile का जो ईमेल सेशन है उसको आप ओपन कर लीजिए। ये कैसा दिखता है मैं आपको दिखाता हूँ। ये एम जैसा दिखता है, गूगल मेल, जी मेल एम बना हुआ रहता है, अभी अपडेट हो गया है, ठीक है। इसको अपलोड करने के बाद कुछ इस तरह का आपके पास इंटरफेस आपको दिखाई देगा। आपको इससे किसी काम नहीं है। आपको मैं बता रहा हूँ मेल भेजना, ठीक है। अपन तो देखिए यहाँ पे नीचे की साइड में देखो, यहाँ पे कंपोज करके एक पेंसिल है लाल कलर की, इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे एक नया शानदार पेज आपके सामने खुल जाएगा। ये देखो ऊपर कंपोज, नीचे from to subject, compose email, जाने के जाने के लिखा हुआ है। हर चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए ऊपर कोने में यहाँ पे एक उल्टा पेंसिल का चिन्ह बना हुआ है, है ना। देखो पहले तो ये मैं आपको बताता हूँ फ्रॉम, फ्रॉम में क्या है, जिस email id से आप email भेज रहे हो यहाँ पे फ्रॉम आएगा। मैं बहुत सारी ईमेल चलाता हूँ तो मेरे पास बहुत सारी आ रही है, आपका mobile में एक ही होगी, है ना। नीचे आ रहा है टू, टू यानी कि आप किसको email भेज रहे हैं, तो जिसको आप email भेजेंगे उसका email एड्रेस आप यहाँ पे डालोगे। दोस्तों मैं आपको बता दूँ email एड्रेस होता क्या है। जैसे हर व्यक्ति का एक घर का एड्रेस होता है, हर व्यक्ति का एक mobile नंबर होता है, वैसे ही एक Gmail नंबर भी होता है, इसको Gmail आईडी बोलते हैं। Gmail, Yahoo mail, Hotmail अलग अलग कंपनियां इसको प्रोवाइड करती है। अपन Gmail का ही देख रहे हैं, सबका भी इंटरफेस ऐसा का ऐसे ही होता है। तो देखो टू, जिस व्यक्ति को email भेजना है उसका email एड्रेस अपन डालेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो जैसे कि मैं कोई email भेज रहा हूँ तो मैं email id डाल रहा हूँ just like Sunil, J U S T, ये देखो पूरा आ गया मैं तो just like Sunil at the rate gmail dot com. आपको जिसका भेजना है उसका डाल देना। अब देखो यहाँ पे इसके पीछे यहाँ पे आ रहा है सब्जेक्ट, यानी कि email का सब्जेक्ट आपको क्या डालना है। यहाँ पे सब्जेक्ट डालना होता है ताकि जो email होती है ऊपर से वो दिख जाए कि क्या उसका सब्जेक्ट डाला हुआ है। तो मैं यहाँ पे जैसे कि मान लो बिल डाल देता हूँ, मैं किसका बिल भेज रहा हूँ ऐसे, है ना। आपका जो कॉमर्शियल यूज में बहुत काम में आती है। नीचे मेल, मेल का में जो आपको उसको कुछ डेटा डालना है, आपको क्या भेजना है, कुछ टेक्स्ट भेजना है या कुछ अलग अलग चीज़ आपको वहाँ पे भेजनी है ना, तो आप यहाँ पे डाल सकते हो। जैसे कि बिल पे करो, बिल पे करो, ठीक है, ऐसे मैंने डाल दिया। मान लो अगर आपको इस email में फ़ोटो, वीडियो या व्हाट्सअप डॉक्यूमेंट या कोई चीज़ भेजनी है तो आप कहाँ से ऐड करोगे, तो वो आप यहाँ से ऐड करो। देखो ऊपर ही ऊपर की साइड में एक पिंचिंग के जैसा निशान आ रहा है घुमा हुआ जलेबी जैसा, इसको आप जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे दो ऑप्शन आएंगे।
अटैच फाइल और इंसर्ट फ्रॉम ड्राइव। तो इंसर्ट फ्रॉम ड्राइव ये गूगल ड्राइव का है, इसको मैं बाद में बताऊंगा। अभी अपन अटैच फ्रॉम फाइल करेंगे तो अपने मोबाइल की मेमोरी खुल जाएगी यहाँ पे, ठीक है। ये देखो अब अपन को कोई भी चीज़ भेजनी है वो अपन यहाँ से भेज देंगे। मान लो मेरे को ये वाला स्क्रीनशॉट भेजना, देखो मैंने यहाँ पे ये क्लिक करते ही इसमें ऐड हो गया, ठीक है। अब देखो ये अपन भेज देंगे तो ये एक व्यक्ति को जाएगी। दोस्तों इसमें आप एक बार में एक से अधिक लोगों को भी ईमेल भेज सकते हो अलग-अलग। तो वो भेजने के लिए आपको वापस से यहाँ पे ईमेल एड्रेस डालना है, ये यहाँ पे जो टू है ना, और यहाँ से आप भेज सकते हो। एक और अच्छी चीज़ बताता हूँ, ये जो टू है इसके पीछे ही देखो एरो का निशान, इसको जैसे अपन क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो चीज़ें और आई, सी सी और बी सी सी। मान लो आपको बिजनेसमैन हो और आप जो मेल भेज रहे हो उस मेल की एक कॉपी आप किसी और को भी भेज रहे हो, तो उस जिसको आप भेज रहे हो ना उसका ईमेल एड्रेस आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है। मान लो जैसे कि मैं बताऊँ, एक आप एक व्यक्ति हो, आप किसी की दुकान पे काम करते हो, कोई कस्टमर है उसको आप ईमेल भेज रहे हो, तो उस कस्टमर का एड्रेस तो आप टू में डाल दोगे, लेकिन आपका जो बॉस है उसका जो ईमेल एड्रेस आप सीसी में डालोगे तो ये मेल उस कस्टमर को भी जाएगा और आपके बॉस को भी जाएगा। बॉस को पता लग जाएगा कि मेरे एम्प्लॉय ने मेल भेजा है, ठीक है। तो ये इसका पूरा नाम है सीसी, कार्बन कॉपी, मतलब एग्जैक्ट जैसी मेल है वो यहाँ पे चली जाएगी। लेकिन जो जिसको आप मेल भेजे ना वो उस पर प्रतिक्रिया नहीं कर पाएगा आपका बॉस। दूसरा है बीसीसी, ब्लाइंड कार्बन कॉपी। इसका भी मतलब वही है, लेकिन इसका एक ख़ास मतलब है, अगर सीसी में आप भेजते हो तो सीसी में तो जिसने आपको मेल भेजी ना उसको पता लग जाएगा कि आप ये मेल आपने कार्बन कॉपी भी किया हुआ है, लेकिन बीसीसी डालने के बाद जिसको आप मेल भेजे ना उसको ये बात पता नहीं चलेगी, ठीक है। वैसे अपने ये दोनों किसी काम के है नहीं, ठीक है। तो बिल और ये हो गया यहाँ से, तो इससे आप इसको डायरेक्ट भेज सकते हो। अब ये देखो ये सेंड का ऑप्शन है ये वाला, इस पर आप जैसे क्लिक करोगे ये मेल सेंड होगी। अब सेंड हुई मेल आप देखोगे कहाँ से, आपके मोबाइल में। तो देखो आपके मोबाइल में सर्च मेल पे यहाँ पे तीन डंडे आ रहे होंगे, इन तीन डंडों में आप नीचे निकालोगे निकालोगे तो देखो यहाँ पे सेंट मेल आ रही होगी। सेंट मेल में देखो ऊपर वाली मेल आ रही है, देखो ये जस्ट लाइक सुनील वाली, ये देखो, ठीक है। इस मेल को आप डिलीट भी कर सकते हो। जीमेल के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स और मैं आपको बताता हूँ। देखो ये जो तीन डंडे हैं, तीन डंडे पे क्लिक करने के बाद नीचे यहाँ पे ट्रांस और स्पैम आ रहा है, बाकी चीज़ें छोड़ो। ट्रांस, अगर आपने कोई ईमेल डिलीट कर दी तो वो या तो स्पैम में जाएगी या ट्रांस में। स्पैम में ज़्यादातर वही ईमेल रहती है जो मतलब फेक रहती है। ट्रांस में क्या आएंगी, वो ईमेल जाएगी जो आपने डिलीट कर दी। अभी मैंने कोई डिलीट नहीं कर रखा है तो यहाँ पे नहीं आ रही है। अगर आपकी गलती से कोई ईमेल डिलीट हो जाती है वो ट्रांस में आ जाएगी, आप यहाँ से उसको वापस रिकवर कर सकते हो। सिंपल बता देता हूँ।
दोस्तों इस तरह आप सारी मेल भेज सकते हो। मैंने मेल भेजना आपको सिखाया। अगली वीडियो में अपन गूगल ड्राइव के बारे में देखेंगे कि गूगल ड्राइव अपन कैसे यूज कर सकते हैं, क्या क्या इसके फ़ायदे हो, किस तरह आप इसको यूज कर सकते हो। तो बने रहिए हमारे साथ। और नए हो और आप किस गांव से कहां से वीडियो देख रहे हो तो आपके गांव का नाम कमेंट कर दो ताकि हमें पता लग जाए कि हमारी वीडियो कहां तक पहुंची है। धन्यवाद, बाय बाय, टाटा, राम राम।